पूर्ति के नियम के अंतर्गत हमने ये तो देखा कि पूर्ति का यह नियम कीमत के अनुसार पूर्ति में होने वाले परिवर्तन की दिशा को तो बताता है, यानी कि ये तो बताता है कि कीमत के साथ वो बढ़ गई, कीमत बढ़ने के साथ पूर्ति बढ़ गई और कीमत घटने के साथ पूर्ति जो है वो घट गई। दिशा को तो बताता है लेकिन मात्रा को नहीं बता रहा है, यानी कि कीमत बढ़ने पर पूर्ति कितनी बढ़ी या कितने प्रतिशत बढ़ी और कीमत घटने पर पूर्ति कितने प्रतिशत कम हुई। तो जो नियम हमें इन मात्राओं के बारे में बताते हैं, दर को बताते हैं, बढ़ने या घटने की दर को बताते हैं, बढ़ने या घटने की गति को बताते हैं, उन्हें ही हम पूर्ति के लोच कहते हैं। तो अब हम देखते हैं कि पूर्ति की लोच क्या है। तो जैसे कि हमने देखा कि कीमत में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप पूर्ति में कितनी मात्रा में, किस दर में, किस गति में परिवर्तन हो रहा है, यही पूर्ति की लोच है। इसे और अच्छे से समझने के लिए हम प्रोफेसर मार्शल और सैमुअल्सन की परिभाषा का अध्ययन करते हैं।
मार्शल के अनुसार पूर्ति के लोच से अभिप्राय कीमत में परिवर्तन की प्रतिक्रिया स्वरूप पूर्ति की मात्रा में होने वाले परिवर्तन से होता है। प्रोफेसर सैमुअल्सन के अनुसार पूर्ति के लोच कीमत में होने वाले परिवर्तन के फलस्वरूप पूर्ति में होने वाले परिवर्तन की प्रतिक्रिया की मात्रा है।
तो आपने देखा कि प्रोफेसर मार्शल और सैमुअल्सन दोनों ही ये मानते हैं कि पूर्ति के लोच जो है वो पूर्ति में होने वाले परिवर्तन की मात्रा, उसकी दर या गति को स्पष्ट करती है। अब अगर हम एक गणितीय सूत्र की बात करें जो कि पूर्ति के लोच को स्पष्ट करता है, तो हम देखते हैं कि हमें ये सूत्र प्राप्त होता है, पूर्ति की कीमत लोच बराबर पूर्ति की मात्रा में अनुपातिक परिवर्तन बटे पूर्ति की कीमत में अनुपातिक परिवर्तन। तो इस गणितीय सूत्र के द्वारा भी हम पूर्ति की लोच ज्ञात कर सकते हैं। वास्तव में पूर्ति की जो कीमत लोच की श्रेणियां हैं, यानी कि कितनी बढ़ी पूर्ति कीमत के साथ, किस दर में बढ़ी या किस दर में वो घटी, इन सब के लिए हम पांच प्रकार की श्रेणियों का प्रयोग करते हैं। आइए देखते हैं कौन-कौन सी पांच श्रेणियां हैं। तो पहली श्रेणी की अगर हम बात करें तो हम कह सकते हैं कि पूर्णतया लोचदार पूर्ति, यानी यहाँ पर हम उस पूर्ति की बात कर रहे हैं जब कीमत में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता, फिर भी उस वस्तु की पूर्ति में बहुत ज़्यादा परिवर्तन हो जाता है। तो कैसे वो दशा उत्पन्न होती है, किस प्रकार जब कीमत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ फिर भी पूर्ति बहुत ज़्यादा बढ़ गई, और इसे हम कैसे तालिकाबद्ध करेंगे और किस तरह से हम इसका ग्राफ का निर्माण करते हैं, आइए देखते हैं।
पूर्णतया लोचदार पूर्ति के लिए जब हम टेबल का निर्माण करेंगे तो हम देखते हैं कि जब किसी वस्तु का मूल्य पाँच रुपए था तो पूर्ति दस रुपए थी। वस्तु का मूल्य अभी भी पाँच रुपए है, लेकिन पूर्ति बढ़कर पंद्रह हो गई। वस्तु का मूल्य अगली स्थिति में भी पाँच रुपए ही है, लेकिन पूर्ति बढ़कर बीस इकाई हो जाती है। यहाँ ग्राफ का निर्माण करने के लिए हम ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की पूर्ति और ओ वाई अक्ष पर हम वस्तु की कीमत को लेंगे। हम देखते हैं कि जब वस्तु का मूल्य पाँच रुपए था तो पूर्ति दस इकाई थी। दूसरी दशा में भी वस्तु का मूल्य पाँच रुपए ही है और पूर्ति पंद्रह इकाई हो गई। तीसरी दशा में भी वस्तु का मूल्य पाँच रुपए ही है, लेकिन पूर्ति बढ़कर बीस इकाई हो गई। यहाँ पर हमको एस एस वक्र जो है वो ओ एक्स के समानांतर प्राप्त होता है। तीनों बिंदु यानी Q1, Q और Q2 ये बताते हैं कि कीमत में परिवर्तन किसी प्रकार का नहीं हुआ है, लेकिन पूर्ति लगातार बढ़ती गई है। ये पूरी अवस्था ये बताती है कि यहाँ पर एस एस पूर्णतया लोचदार पूर्ति वक्र है, जो कि आधार रेखा के समानांतर है। ओपी में कोई परिवर्तन न होने पर भी वस्तु की में पूर्ति में परिवर्तन हुआ है, यानी कि वस्तु की पूर्ति पूर्णतः लोचदार है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार पूर्णतया लोचदार पूर्ति जो थी वहाँ पर कीमत में परिवर्तन नहीं हुआ, लेकिन फिर भी पूर्ति जो है वो लगातार बढ़ती गई, उसमें काफ़ी वृद्धि होती गई। दूसरे अगर हम इसकी श्रेणी की बात करें तो यहाँ पर हमको मिलती है अधिक लोचदार पूर्ति। अधिक लोचदार पूर्ति हमको बताती है कि कीमत में बहुत थोड़ा सा परिवर्तन का प्रभाव जो वस्तु की पूर्ति है उस पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। एक उदाहरण के तौर पर हम कह सकते हैं कि कीमत में जो परिवर्तन है, या हम कह सकते हैं कि कीमत में सिर्फ 10% की कमी हुई थी, लेकिन उसकी पूर्ति जो है वो 25% कम हो गई, यानी कि कीमत में कमी की दर की अपेक्षा पूर्ति में जो कमी की दर है वो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ ये स्थिति जब निर्मित होती है तो हम कह सकते हैं कि वो अधिक लोचदार पूर्ति वाली अवस्था है। कैसे हम इसको एक टेबल और ग्राफ के द्वारा समझेंगे, आइए देखते हैं।
अधिक लोचदार पूर्ति की दशा में ग्राफ का निर्माण करने के लिए हम देखते हैं कि इस टेबल में वस्तु का मूल्य पहले दस रुपए था और पूर्ति भी दस इकाई थी। वस्तु का मूल्य दस प्रतिशत कम हो गया, यानी कि नौ रुपए हो गया, लेकिन पूर्ति जो थी वो उसकी अपेक्षा अधिक कम हुई, यानी पच्चीस प्रतिशत कम होकर अब सात दशमलव पाँच इकाई की रह गई। इस कंडीशन में जब हम वक्र का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर हम वस्तु की पूर्ति और ओ वाई अक्ष पर हम वस्तु की कीमत को लेते हैं। जब वस्तु का मूल्य दस रुपया था तो उसकी पूर्ति दस इकाई थी। जब वस्तु का मूल्य घटकर नौ रुपये हो गया तो उसकी पूर्ति घटकर सात दशमलव पाँच हो गई। यहाँ पर हमें जो एस एस पूर्ति वक्र प्राप्त होता है वो ये बताता है कि यहाँ पूर्ति अधिक लोचदार है, क्योंकि यहाँ पर वस्तु की कीमत में होने वाली कमी की तुलना में वस्तु की पूर्ति में होने वाली कमी कहीं अधिक है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार जो अधिक लोचदार पूर्ति होती है, कि किस प्रकार यहाँ पर किसी वस्तु की कीमत में जो परिवर्तन की दर होती है उसकी अपेक्षा उस वस्तु की पूर्ति में जो परिवर्तन की दर होती है वो बहुत ज़्यादा या कम हो सकती है। तीसरे अगर हम इसके श्रेणी की बात करें तो हम देखते हैं कि लोचदार पूर्ति, लोचदार पूर्ति जो होती है ये यहाँ पर ही एक, एक समतल अवस्था है, एक ऐसी अवस्था है जहाँ पर वस्तु की कीमत के साथ-साथ बिल्कुल समान अनुपात में पूर्ति बढ़ती है या कीमत में कमी के साथ-साथ बिल्कुल समान अनुपात में उसी प्रतिशत में उसी दर पर कीमत के साथ-साथ पूर्ति भी कम हो जाती है। जिसे एक उदाहरण से हम देखें तो हम कह सकते हैं कि एक समय विशेष में वस्तु की कीमत में जब 10% की वृद्धि हुई तो वहां पर वस्तु की पूर्ति में भी 10% की ही वृद्धि हुई। तो इसको एक टेबल और ग्राफ के द्वारा आइए और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
लोचदार पूर्ति के लिए हम जिस टेबल का उपयोग करेंगे उसमें हम देखते हैं कि जब वस्तु का मूल्य दस रुपए है तो उसकी पूर्ति दस इकाई है और जब वस्तु का मूल्य ग्यारह रुपए हो गया तो उसकी पूर्ति ग्यारह इकाई हो गई। यानी कि पूर्ति में परिवर्तन कीमत के समानांतर ही चल रहा है। इसके आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करेंगे तो हम देखेंगे कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की पूर्ति और रेखा ओ वाई अक्ष पर वस्तु की कीमत को हम दर्शाएँगे। हम देखते हैं कि जब वस्तु का मूल्य दस रुपए है तो उसकी पूर्ति दस इकाई है और जब वस्तु का मूल्य बढ़कर ग्यारह रुपए हो जाता है तो उसकी पूर्ति भी बढ़कर ग्यारह इकाई की हो जाती है। यहाँ पर हमको जो पूर्ति वक्र एस एस प्राप्त होता है वो नीचे से ऊपर की ओर बढ़ता हुआ हमें जो दिखाई दे रहा है ये बताता है कि कीमत में पूर्ति के समानुपाती मांग में भी पूर्ति हुई है, यानी कि लोचदार पूर्ति वक्र को प्रदर्शित करता है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार हमने लोचदार पूर्ति में देखा कि कीमत और पूर्ति का जो परिवर्तन होता है वो बिल्कुल समान होता है। अब अगर हम इसकी अगली श्रेणी यानी कि चौथी श्रेणी की बात करें तो ये हमारे सामने आती है बेलोचदार पूर्ति। बेलोचदार जो पूर्ति है वहाँ पर हम देखते हैं कि कीमत की तुलना में यहाँ पूर्ति जो है वो कम परिवर्तित होती है। जैसे कि हम एक उदाहरण से कह सकते हैं कि कीमत में अगर परिवर्तन 40 प्रतिशत का हुआ या कह सकते हैं कि 40 प्रतिशत की वृद्धि हुई तो पूर्ति में सिर्फ़ 10 प्रतिशत की वृद्धि हुई। यानी कीमत की अपेक्षा पूर्ति में जो प्रतिशत परिवर्तन की दर है वो बहुत कम होती है। आइए एक ग्राफ और टेबल के द्वारा इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करें।
बेलोचदार पूर्ति के अंतर्गत जब हम ग्राफ का निर्माण करते हैं तो हम देखते हैं कि सारणी में जब वस्तु का मूल्य दस रुपए है तो पूर्ति दस इकाई है और जब वस्तु का मूल्य चार प्रतिशत बढ़कर चौदह रुपये हो जाता है तो उसकी पूर्ति बढ़कर ग्यारह रुपये हो जाती है। इसके आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करेंगे तो हम देखेंगे कि रेखा ओ एक्स पर हम वस्तु की पूर्ति और रेखा ओ वाई पर हम वस्तु की कीमत को दर्शाएँगे। जब वस्तु का मूल्य दस रुपए है तो वस्तु की पूर्ति दस इकाई है। जब वस्तु का मूल्य चौदह रुपए हो जाता है तो वस्तु की पूर्ति ग्यारह इकाई तक बढ़ जाती है। यहाँ पर हमको जो एस एस वक्र प्राप्त होता है वो ये दर्शाता है कि किसी वस्तु की कीमत में होने वाली वृद्धि की तुलना में उसकी पूर्ति में होने वाली वृद्धि की दर कम है, यानी कि ये जो एस एस वक्र है ये बेलोचदार पूर्ति को दर्शाता है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार बेलोचदार पूर्ति में जो पूर्ति के परिवर्तन का रेशियो रहता है कीमत के साथ बहुत अंतर रहता है। कीमत काफ़ी ऊँचे दर पर बढ़ती है लेकिन उतनी ही दर पर पूर्ति नहीं बढ़ पाती है। पांचवी अगर हम इसकी अवस्था की बात करें तो हम देखते हैं कि पूर्णतः बेलोचदार पूर्ति। पूर्णतः बेलोचदार पूर्ति में क्या होता है, एक उदाहरण के तौर पे हम देख सकते हैं कि कीमत में अत्यधिक परिवर्तन होने पर भी पूर्ति में बहुत कोई भी परिवर्तन नहीं होता, बिल्कुल समान रहती है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जैसे किसी वस्तु की कीमत बढ़ती गई, 10 थी फिर 15 हो गई फिर 20 हो गई, लेकिन उसकी पूर्ति अभी भी 5 इकाई की है। 10 की कंडीशन में भी 5 इकाई की है, 15 कीमत होने पर भी 5 इकाई की है और 20 रुपए कीमत होने पर भी 5 इकाई है। तो ऐसी अवस्था जब हमको प्राप्त होती है किसी समय, तो वो जो अवस्था होती है वो पूर्णतः बेलोचदार पूर्ति की अवस्था कहलाती है। आइए इस कंडीशन को हम एक टेबल और ग्राफ के द्वारा और अच्छे से समझने का प्रयास करें।
पूर्णता बेलोचदार पूर्ति की दशा में ग्राफ का निर्माण करने के लिए हम जिस टेबल का प्रयोग करेंगे, वहाँ हम देखते हैं कि किसी वस्तु के कीमत में बहुत अधिक परिवर्तन हो रहा है, लेकिन पूर्ति परिवर्तित नहीं हो रही है। जब वस्तु की कीमत दस रुपए है तो पूर्ति पाँच इकाई है, जब वस्तु की कीमत पंद्रह रुपए हुई तो भी पूर्ति पाँच इकाई है, और जब वस्तु की कीमत बीस रुपए हो गई तो भी पूर्ति पाँच इकाई है। इसके लिए जब हम रेखा चित्र का निर्माण करेंगे तो हम रेखा ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की पूर्ति और रेखा ओ वाई अक्ष पर वस्तु की कीमत को लेंगे। यहाँ हम देखते हैं कि वस्तु की कीमत दस रुपया होने पर भी पूर्ति पाँच, पंद्रह रुपया होने पर भी पूर्ति पाँच और बीस रुपया होने पर भी पूर्ति पाँच इकाई की ही बनी हुई है। तो हमें यहाँ पर रेखा ओ एक्स के समानांतर P1, P और P2 तीनों ही रेखाएं प्राप्त होती हैं, जो कि ये दर्शाती है कि किसी भी अवस्था में जबकि पूर्-, जबकि वस्तु की कीमत बढ़ती गई, पूर्ति में कोई प्रकार का परिवर्तन नहीं हुआ, यानी कि यहाँ पर पूर्णतया लोचदार पूर्ति की स्थिति है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार पूर्णता बेलोचदार पूर्ति की जो अवस्था है वहाँ पर वस्तु के कीमत का उसकी पूर्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो स्थिर रहती है।